हेलो एवरीवन, मेरा नाम पूजा मालवीय है और मैं आपका स्वागत Online Padhai पर करती हूँ। आज का ये वीडियो हमारा है हैश टैग डे एट। आज हम करने वाले हैं चैप्टर हमारा fibre to fabrics and plastic. ये चैप्टर आपका class six, class seven और class eight NCERT से क्लब करके मैंने एक ही वीडियो में कंप्लीट किया है। और इस चैप्टर से, इस तीनों चैप्टर से, जो तीन चैप्टर्स हैं, इससे हर साल क्वेश्चन आते ही आते हैं, फिक्स है। तो यहाँ से आपके दो मार्क्स या एक मार्क्स आपके कंफर्म हो जाएंगे एक इस वीडियो से। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, साथ ही साथ वीडियो को लाइक करा करिए, शेयर करा करिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगी कि हम यहाँ पे CTET की तैयारी कर रहे हैं, ये उन लोगों के लिए है जो नए हैं और प्लेलिस्ट बनी है CTET जनवरी 2024 के नाम से, तो आप जाकर उसको स्क्रॉल कर सकते हैं। हमने बहुत सारी चीज़ें कंप्लीट करी हैं। तो चलिए आइए ज़्यादा समय ना वेस्ट करते हुए वीडियो को फटाक से स्टार्ट करते हैं। टेलीग्राम चैनल भी है और उससे जाकर ज़रूर जुड़िएगा, Online Padhai के नाम से ही है। तो सबसे पहली बात आती है Fibres. ये Fibres मतलब तंतु। तंतु क्या होते हैं, सबसे बड़ी बात होती है तंतु। तो ये तंतु क्या है, तो तंतु एक कुछ ऐसे थिन लॉन्ग थ्रेड्स होते हैं, जैसे आपने देखा होगा रुई का रेशा। तो रुई का रेशा कैसा होता है, ऐसे सुतरा सुतरा सा निकला होता है, तो वो क्या हो जाता है, fibre होता है, ठीक है। अपने हर तरीके के Fibres देखे होंगे। तो अगर मैं बात करूं कि लूज थ्रेड, तो लूज थ्रेड जो आपने देखा है घर पे जो धा-, सुई धागे वाला धागा होता है, तो उस थ्रेड को क्या बोलते हैं, उस थ्रेड को बोलते हैं यार्न। तो ये क्या बोलेंगे, अगर यार्न पूछा जाए कि यार्न क्या है, तो यार्न जो है आपका लूज थ्रेड है, ठीक है। अब इस लूज थ्रेड को फर्दर आपने देखा होगा, अगर ये मेरे पास थ्रेड है तो ये थ्रेड के आसपास भी ऐसे गोल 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 कुछ आप ध्यान से देखेंगे तो आपको एक एक थ्रेड एक दूसरे में लपटा हुआ दिखेगा। अगर आप उसको और फर्दर स्प्लिट कर देंगे तो क्या दिखेगा आपको, उसको उसमें आपको फिर Fibres दिखेंगे। तो मतलब लूज थ्रेड को आप जब फर्दर स्प्लिट कर देते हैं, फर्दर उसको विभाजित कर देते हैं, तो वो क्या बन जाता है, वो आपका तंतु बन जाता है। इतनी बात मेरे ख्याल से समझ में आई होगी। इस इमेज के द्वारा भी आप देख सकते हैं कि ये क्या है, cotton की बॉल है और cotton की बॉल को जैसे इन्होंने हाथ से दूर दूर किया तो इनको क्या दिख रहे हैं, रेशे दिख रहे हैं, ठीक है। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। बहुत इजी चैप्टर है, बस सुनते जाइए। तो अब जो मैंने अभी आपको बताया वही सेम चीज़ है कि Fibres कैसे होते हैं, ये आप देख रहे हैं। अगर मैं बोलूँ तो ये जैसे एक रस्सी है या एक धागा है, इसके साइड साइड में क्या है, ये निकला हुआ, तो ये जो निकला हुआ पोर्शन हो गया, ये क्या हो गया, fibre हो गए। और ये जो ये वाला हिस्सा है ये क्या हो गया, ये यार्न हो गया, ठीक है। और यार्न से क्या बन जाता है, फैब्रिक। मतलब अगर मैं आपको, अ, एक फ्लो चार्ट में बताऊं तो सबसे पहले होता है fibre, fibre से क्या बनता है, यार्न, यार्न और यार्न से क्या बन जाता है, फैब्रिक। मतलब तंतु से क्या बना, तंतु से हमारा क्या बना, था धागा बना, और धागे से हमारा क्या बन गया, कपड़ा बन गया, ठीक है। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं।
अब Fibres हमारे दो तरीके के होते हैं जो हमें पढ़ने हैं, एक तो Natural fibre होता है और एक Synthetic fibre. Natural fibre क्या है, मतलब जो प्राकृतिक रूप से हमें Fibres, हमें जो तंतु हैं वो मिलते हैं। तो Natural Fibres पौधे व पादप द्वारा क्या-क्या हो जाएंगे, तो Natural Fibres पादप द्वारा आपके खुद सोचिए cotton हो जाएगा, एक तो cotton आपको नेचुरली मिलता है, प्राकृतिक रूप से मिलता है, और दूसरा क्या हो जाएगा, jute, मतलब कपास और jute आपको क्या होगा, पटसन, आपको कपास और पटसन, तो ये क्या हो जाएंगे, ये आपके एक तरह से Natural Fibres जो कि पादप द्वारा मिलने वाले, एनिमल प्लांट्स द्वारा मिलने वाले हैं। अब बात आती है एनिमल्स द्वारा कौन से Fibres आपको प्राप्त होते हैं, तो एनिमल्स द्वारा आपको एक wool प्राप्त होता है और दूसरा कौन सा प्राप्त होता है, दूसरा प्राप्त होता है silk. ठीक है, तो wool कैसा शीप से भी मिलता है, गोट से भी मिलता है, याक से भी मिलता है, और silk हमें कैसे मिलता है, silk हमें कैटरपिलर या सिल्क वॉर्म से हमको मिलता है जो कि मलबरी लीव्स के द्वारा होता है, वो हम पूरा प्रोसेस अभी पढ़ेंगे। इसके साथ साथ Synthetic Fibres जो होते हैं, Synthetic Fibres सुनते जाइए आपको सब याद हो जाएगा। ठीक है, Synthetic Fibres मतलब जो हम प्राकृतिक रूप से नहीं पा सक पा पाते, तो वो कैसे होते आते हैं, ये आर्टिफिशियल होते हैं। ठीक है, आर्टिफिशियल हो गए। अब आर्टिफिशियल क्या है, ये कुछ केमिकल प्रोसेसेस, कुछ रासायनिक विधियों के द्वारा क्या है, ये जो है हमको मिलते हैं। अब ये केमिकल प्रोसेसेस से हमें कौन-कौन से Fibres मिल जाएंगे, तो इसमें आपको nylon पढ़ना है एग्जाम के लिए, polyester पढ़ना है और acrylic पढ़ना है। ठीक है, इन सारी चीज़ों से आपको क्वेश्चंस आते हैं, तो बहुत ध्यान से इस वीडियोस को, वीडियो को देखिएगा। तो सबसे पहले हम पढ़ लेते हैं कपास के बारे में। तो सबसे ज़रूरी बात जो है कपास के लिए कि कपास की खेती कहाँ होती है, तो ये हमेशा एक गर्म इलाके में पाया जाने वाला पौधा है और ये आपसे एग्जाम पूछ में पूछा जाता है और कैसी सॉइल में, कैसी मृदा में मिलता है, तो ये आपको मिल जाता है काली मिट्टी में, काली मृदा में आपको ये कपास जो है वो देखने को मिलता है। ठीक है, अब ये देख लेते हैं कि कैसे बनता है। तो अगर मैं सबसे पहली वाली इमेज आपको बोलूं तो ये जो इमेज आप देख रहे हैं ये क्या है, cotton की एक बॉल है जो पूरी परिपक्व हो चुकी है, मैच्योर हो चुकी है। तो ये cotton की बॉल क्या होगी, जब मैच्योर हो जाएगी तो ये बर्स्ट हो जाएगी, मतलब फूट जाएगी। ठीक है, इसके फूट फूटने से क्या हो जाएगा, जो सीड अब आप देख रहे हैं इसके अंदर ये जो प्रेजेंट है ये सीड है, सीड प्रेजेंट है, उसके ऊपर क्या है, cotton प्रेजेंट है और ये कवर्ड है इस ग्रीन ग्रीन कवरिंग से। ठीक है, तो seed covered with cotton fibre scene. अब आप देख सकते हैं कि अगर इस इसको मैं यहाँ पे ओपन करूं, अगर मैं क्लियर करके आपको फिर से दिखाती हूँ, तो ये अगर जब मैच्योर हो गया, ठीक है, ये cotton की बॉल थी, जल्दी जल्दी सुनते जाएंगे, cotton की बॉल थी, ये मैच्योर हो गई, तो मैच्योर होने के बाद जब ये बर्स्ट हो गई, मतलब फूट गई, इसकी ये पूरा ये फूट गया तो क्या हो जाएगा, कपास आपको, ये जो कपास देखने को आपको मिल रहा है, cotton के Fibres आपको देखने को मिल रहे हैं और cotton के Fibres को फिर सेपरेट कर दिया जाता है, इसको अलग कर दिया जाता है और इस प्रोसेस को बोलते हैं गिनिंग। ये वेरी इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा, एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है, कि गिनिंग क्या होती है। तो गिनिंग ये प्र-, वो प्रक्रिया होती है जब Fibres को सीड से अलग किया जाता है, मतलब तंतु को बीज से अलग करने की प्रक्रिया को गिनिंग बोलते हैं, ठीक है। फिर से मैं बोल दे रही हूँ, तंतु से, अ, तंतु से सीड्स की, की, अ, या सीड से तंतु को अलग करने की प्रक्रिया को गिनिंग बोलते हैं, ठीक है। ये एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अब बात आती है jute की या हमारा पटसन। ये, ये क्या होता है, तो ये हमारा जो, अ, पाया जाता है, सबसे बड़ी बात है ये रेनी सीजन में पाया जाता है, पहली चीज। दूसरी चीज, ये कहाँ से मिलता है, ये स्टेम जो है तने से प्राप्त होने वाली जो ये, अ, रेशा है, ठीक है। दूसरी बात, ये हार्वेस्ट कब होता है, जब फ-, फ्लावरिंग स्टेज में, जब फूल, अ, पूरे अच्छे से उग जाते हैं तो उस सीज-, उस समय क्या होता है, इसकी क-, कटाई होती है, हार्वेस्टिंग होती है। अब जब ऐसे प्रक्रिया होती है, अब आपको मैं इमेज से समझाती हूँ, तो आप देख सकते हैं ये आपको क्या दिख रहा है, jute का पौधा इधर दिख रहा है। और जब ये पूरा परिपक्व हो गया, इसमें प्रॉपर फूल वूल सब निकल आए, तो फूल निकलने के बाद क्या करेंगे, इसको पानी में द-, भिगो देंगे और भिगोने के बाद थोड़े दिन के लिए छोड़ देंगे। अब छोड़ने के बाद क्या हो जाएगा, ये सड़ जाएगा। तो सड़ने के बाद क्या होगा, इसको हाथ से क्या है वो सेपरेट आउट कर लेंगे। ये देख रहे हैं ये आदमी क्या कर रहा है, ये Fibres को निकाल रहा है, मतलब कौन से Fibres हैं, jute के Fibres को निकाल रहा है। पिछली स्लाइड में हम वापस से देख लेते हैं, तो हमने क्या देखा कि हार्वेस्टिंग किस स्टेज में हुई, फ-, फ्लावरिंग स्टेज में इसको हार्वेस्ट किया। अब इसको क्या है, पानी में डाल दिया थोड़े समय के लिए, स्टेम जो है सड़ जाएगी और Fibres जो है हाथ के द्वारा सेपरेट आउट कर दिए जाएँगे। दूसरी बात, cotton जो होता है, एक cotton का पॉइंट आपका छूट गया कि cotton जो है वो फ्रूट है cotton प्लांट का, ठीक है। Cotton बॉल्स, ये जो जस्ट अ सेकेंड, ये जो cotton बॉल्स हैं, ये cotton बॉल्स क्या है, ये फ्रूट है, ठीक है। एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि cotton कहाँ से नि-, अ, cotton किस, अ, पार्ट ऑफ अ प्लांट से निकाला जाता है, तो ये आप बोलेंगे फ्रूट से निकाला जाता है, ठीक है। और आपका jute जो है वो, अ, किस पार्ट से निकाला जाता है, तो jute आपका निकाला जाता है स्टेम से, ठीक है। ये दो पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अब हमने देखा, फिर से रिपीट कर रही हूँ जो मैंने फर्स्ट स्लाइड में आपको बताया था, याद करते चलेंगे जल्दी जल्दी। तो सबसे पहली बात है fibre, रेशा, तंतु। रेशे से क्या बना, यार्न बना, मतलब थ्रेड बना, ठीक है। रेशे से क्या बना, रेशे या तंतु से, तंतु से क्या बन गया, तागा बन गया। अब तागे से क्या बन जाएगा, कपड़ा बन जाएगा, ठीक है। यही सेम प्रोसेस क्या है, ये इसमें आपको बताया गया है। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अगली स्लाइड है, ये आपके NCERT की ही, अ, इमेज है। तो अब ये जो प्रोसेस है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। तो cotton रोल है, मतलब cotton रोल से fibre का बनना, मतलब cotton रोल मतलब एक तरह से cotton बॉल जिसको आप बोल दीजिए कि cotton बॉल से क्या किया, सेपरेट आउट कर लिया fibre को। तो process of separation of cotton fibres from cotton ball या सीड से, जो मैंने आपको बताया था कि fibre को सेपरेट करना बीज से, इस प्रोसेस को गिनिंग बोलते हैं। इसको आप याद रखेंगे, बहुत अच्छे से याद रखेंगे, ठीक है। फिर fibre हमको मिल गया, अभी हमको क्या था, हमने सीड से fibre को अलग कर लिया, अब हमें fibre प्राप्त हो गया। अब fibre से हमको थ्रेड बनाना है, तो इस प्रोसेस को स्पिनिंग बोलेंगे। और जो हमें हमारे पास थ्रेड आ गया, तो थ्रेड के बाद तो आपको पता ही है कि थ्रेड से क्या है, निटिंग भी कर सकते हैं, वीविंग भी कर सकते हैं, ठीक है, सिलाई बुनाई जिसको बोलते हैं। और इससे क्या बन जाएगा, फैब्रिक आपका एक तैयार हो जाएगा। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अब बात आती है हमारे कुछ एनिमल्स के Fibres की, कुछ प्राकृतिक जो जानवरों के द्वारा हमको मिलने वाले जो Fibres हैं उसकी। तो सबसे पहली बात आती है wool की। तो wool क्या है, अब देखिए इसमें कुछ कुछ चीज़ें हैं जो पूछी जाती हैं एग्जाम में, उन पॉइंट्स को ध्यान रखेंगे। तो सबसे पहला पॉइंट है कि वूल जो है वो सिर्फ ऐसा नहीं है कि शीप के द्वारा ही वूल प्राप्त होता है, तो वूल देने के और भी जानवर होते हैं, जैसे याक हो गया, गोट भी वूल देती है, ठीक है, कैमल भी वूल देता है, याक भी वूल देता है, ठीक है। तो अब इसके नाम जो है एग्जाम्पल्स हैं वो आपको याद करने ज़रूरी हैं कि जो याक वूल है, ये आपके मैच द फॉलोइंग फॉर्म में आ सकते हैं कि जो याक का वूल है वो तिब्बत और लद्दाख में इसका यूज़ होता है। फिर गोट का वूल, अंगोरा गोट, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, आपको अंगोरा वूल दे दिया जाएगा और मैच द फॉलोइंग में पूछेंगे कहाँ से निकलेगा, तो आप ज़रूर शीप के ऊपर लगा के आएंगे। पर जो अंगोरा वूल होता है, अंगोरा ऊन होता है, वो जो है वो बकरी द्वारा प्राप्त होने वाला, सॉरी बकरी द्वारा प्राप्त होने वाला वूल है, ठीक है। फिर गोट वूल के पश्मीना, हाँ दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये जो पश्मीना के शॉल्स बनते हैं, ये पश्मीना के शॉल्स किससे बनते हैं, बकरी के ऊन से, ठीक है। फिर लामा और अल्पाका, ये जो है वूल साउथ अमेरिका के हैं और कैमल भी वूल जो है उसका बनता है। अब देख लीजिए यही सब चीज़ें हिंदी में भी लिखी है कि तिब्बत और लद्दाख का याक वूल, बकरी ऊन, अंगोरा बकरी, फिर बकरी ऊन, कश्मीर पश्मीना शॉल बनता है इससे, और लामा और अल्पाका दक्षिण अमेरिका का है और ऊन ऊँट से भी प्राप्त होता है। चलिए अब ये आपको इमेज मैंने लगा दी है, जिससे इमेज हमारे लगी होती है तो हमारे दिमाग में चीज़ें ज़्यादा अच्छे से रिटेन होती है। तो वूल कहाँ कहाँ से मिल रहा है आपको, अल्पाका भी दे रहा है, शीप भी दे रही है, गोट भी दे रही है, कैमल भी दे रहा है और याक भी दे रहा है, ठीक है। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अब fibre को ऊन से संसाधित करना, ये प्रोसेस आपको पूरा दिया गया है और ये इसमें आप वापस से लगा लीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है, बहुत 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 बार पूछा गया है, ठीक है। तो इसको बहुत ध्यान से पढ़ना है कि क्या इसमें है, और इसको मैंने पूरा प्रॉपर आपको अच्छे से लिखा भी हुआ है, तो बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिएगा, सब चीज़ समझते जाइएगा बस।
चलिए अब देख लेते हैं कि शेयरिंग, शेयरिंग में क्या हो गया, आप देख सकते हैं शेयरिंग सारा कुछ हिंदी में भी है तो बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा। तो शेयरिंग में आप देख सकते हैं क्या हुआ कि इसको जैसे कि शेव करते हैं जेंट्स लोग, तो ये क्या करते हैं, इसी तरह से इसकी स्किन से भी जो है बाल को या इसके जो वूल है उसको शेविंग की तरह जो है वो निकाल लिया जाता है। स्काउरिंग में क्या होता है कि फिर उसको उसकी धुलाई होती है, क्योंकि वूल जो जिस भी एनिमल पे वो वूल है प्रेजेंट, वो कहीं भी बैठता है तो उस पर ग्रीस लग गया, डर्ट लग गया, तो फिर क्या है उसकी धुलाई होगी, फिर उसकी सॉर्टिंग होगी, मतलब जो खराब ऊन होगा उसको हटा दिया जाएगा, जो छोटे होंगे उसको हटा दिया जाएगा, उस तरह से उसकी सॉर्टिंग होगी। फिर ग्रेडिंग होगी और फिर ग्रेडिंग होने के बाद उसकी डाइंग होगी, मतलब उसमें कलर होगा, और फिर वीविंग और निटिंग होगी, और फिर हमारा वूल जो है वो तैयार हो जाएगा। मतलब ये क्या था, रेशा था, रेशा से पूरा क्या है वूल बन गया, ठीक है। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अब अगली स्लाइड भी सेम है, उससे पहले हम ये देख लेते हैं एक बार प्रोसेस पूरा। तो शेयरिंग जो मैंने आपको बोला था कि the process of removing the hairs from the body, जैसे बॉडी के हेयर्स रिमूव करते हैं उस प्रक्रिया को बोलते हैं शेयरिंग। स्काउरिंग क्या होता है, process, process of washing the fleece of sheep to remove dirt, ठीक है। इसमें क्या करते हैं, उसकी वॉशिंग कर देते हैं। फिर सॉर्टिंग में क्या करेंगे, जो अच्छी क्वालिटी के वूल होते हैं उसको सेपरेट आउट कर देते हैं from the inferior quality wool जो खराब होती हैं। फिर कोम्बिंग क्या होता है, रिमूविंग बर्स, मतलब आपने देखा होगा कि स्वेटर पे जब आपके रोए निकल जाते हैं तो उसी को बर्स बोल देते हैं, तो उसको उससे कॉम्बिंग से क्या हो जाएगा, कंघे में वो बर्स फंस जाएँगे और बाकी क्या है वो साफ हो जाएगा। फिर कार्डिंग और removing of the burr, under this process fibres are separated individually which removes many impurities and cause many fibres to lie parallel to one another. तो कार्डिंग भी एक तरह से रिमूविंग ऑफ बर्स की प्रक्रिया ही होती है। फिर डाइंग में क्या हो जाएगा कि इसको डाई कर दिया जाएगा डिफरेंट कलर्स में। फिर स्पिनिंग के इस, इससे क्या होगा, आपका स्पिनिंग क्या प्रोसेस था, फॉर्मेशन ऑफ स्पिनिंग की प्रक्रिया क्या थी, फॉर्मेशन ऑफ यार्न, ठीक है। तो वो क्या हो जाएगा, वो आपका स्पिनिंग हो जाएगा। The dyed fibres are straightened and spun to make yarn, ठीक। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं जो कि हमारी हिंदी में लिखी हुई है, इसको भी मैं पढ़ देती हूँ। तो आपका सबसे पहले क्या है, कतरना, भेड़ के ऊनी ऊनी ऊन को काटने की प्रक्रिया को बोलते हैं कतरना। फिर खुरचना, फिर भेड़ भेड़ की मृत त्वचा पसीने से, आवेश से अशुद्धियों को हटाने को या साफ करना, इसको खुरचना बोलते हैं। फिर छटाई करना, जो गुणवत्ता वाले ऊन होते हैं उनको निम्न गुणवत्ता वाले ऊन से अलग कर देते हैं। फिर कंघी करना, कंघी करने में छोटे रेशे, छोटी गांठों, इन सब अवशेषों को अलग कर देते हैं। फिर कार्डिंग करना एक यांत्रिक प्रक्रिया है जो ऊनी रेशों को सुलझाती है, ठीक है। ऊनी रेशों को सुलझाने की प्रक्रिया को कार्डिंग बोलते हैं। आपके एग्जाम में कार्डिंग वर्ड यूज हुआ है, इसलिए आप इसको याद कर लीजिएगा कि कार्डिंग क्या है, ऊन में रेशों को सुलझाना, सीधा करना, साफ करना, जिससे रेशे एक दूसरे से समानांतर स्थिति में हो जाएं, ठीक है, इसको कार्डिंग बोलते हैं। अभी जब मैं आपको इमेज दिखाऊंगी अब तो आपको सारी बातें क्लियर हो चुकी होंगी। रंगाई में शानदार हल्के पानी में डालकर उसमें एसिड के घोल में भिगोने की प्रक्रिया में जिसमें रंग डाल दिया जाता है, फिर कताई करना, एक प्रक्रिया जिसमें रेशों को बाहर निकाला जाता है और सूत बनाने के लिए एक साथ घुमाया जाता है, ठीक है। अब चलते हैं जल्दी से हम फटाक से इमेज की तरफ चलते हैं। फर्स्ट इमेज देखिए, शेयरिंग, शेयरिंग क्या था, निकालना किसको, बाल को निकालना, किससे, एनिमल से। स्काउरिंग मतलब धुलाई करना, सॉर्टिंग मतलब उसका छोटे ऊन, बड़े ऊन, खराब ऊन सबको अलग कर देना। कार्डिंग मतलब क्या था कि इसकी गांठों को अलग करना, ऊन की जो गांठें बन गई हैं अब इसको ये समानांतर एक तरह से इस तरीके से अरेंज हो जाएगा। फिर क्या हो जाएगा, इससे यार्न बना देना, मतलब एक तागा बना देना, और तागा बनाने के बाद इसके बाद क्या था, फैब्रिक बना देना, ठीक है। आई होप मैं आपकी बातों पर क्लियर हो चुकी होंगी। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक करा करिए, प्लीज़ लाइक करा करिए, कमेंट भी करा करिए, आपके कमेंट्स का बहुत वेट करती हूँ मैं। चलिए नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं। ये सब हमारा हो गया। अब बात आती है हमारे silk production की, रेशम के तो रेशम का उत्पाद भी बहुत अच्छी एक प्रक्रिया है जिसमें कि रेशम का, रेशम जो है कीट से निकलता है और ये कीट जो है हमारा वो कैटरपिलर भी बोलते हैं इसको, ठीक है, सिल्क वॉर्म भी बोलते हैं।
उत्पादीय।
तो चलिए आइए इसकी प्रक्रिया को बहुत अच्छे से समझते हैं। तो चलिए देखिए, सबसे पहले सिल्क का प्रोडक्शन जो होता है वो प्रोसेस हो जाता है कैसा, सेरीकल्चर। सेरीकल्चर में क्या होता है, कल सिल्क का उत्पादन होता है। तो सेरीकल्चर कौन सा प्रोसेस है जिसमें सिल्क का उत्पादन किया जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या होता है, एडल्ट मॉथ है, ये क्या करेगी, एग देगी और एग ये 300 से 400 जो है करीब एग एक बार में देती है। अब इस एग देने के बाद क्या होगा, ये further just a second, egg देने के बाद क्या होगा, जब थोड़ा और समय बीत जाएगा तो ये कौन सी स्टेज में आ जाएगी, लार्वा स्टेज में आ जाएगी। इसी लार्वा स्टेज को क्या बोलते हैं, या तो हम इसको ऐसे सिल्क वॉर्म बोल देंगे। तो रेशम के उत्पादन को हम क्या बोलते हैं, सेरीकल्चर बोलते हैं। सबसे पहली बात जो आपको जाननी ज़रूरी है कि सेरीकल्चर क्या है, रेशम के उत्पादन की प्रक्रिया क्या है, सेरीकल्चर, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, इसमें जो एडल्ट मॉथ है ये सबसे पहले क्या देगी, अंडा देगी। अंडा इसमें कितने हुए, 300 से 400 करीब एक बार में अंडे ये देती है। फिर ये क्या कौन से स्टेज में आ जाएगी, लार्वा स्टेज में। जब ये फर्दर थोड़ा समय बीतेगा, थोड़ा टाइम बीतेगा, थोड़े दिन बीतेगा, तो ये क्या हो जाएगा, ये बन जाएगा आपका सिल्क वॉर्म। इसी को कैटरपिलर भी बोलते हैं। तो लार्वा हो गया या कैट लार्वा जब हैच हो जाएगा तो उसको क्या बोला, कैटरपिलर बोला, या इसको सिल्क वॉर्म बोला। तो ये सब टर्म्स एक ही हैं, ठीक है। फिर थोड़े समय के बाद क्या हो जाएगा, जब कैटरपिलर नेक्स्ट स्टेज में अंदर एंटर हो रहा है तो इस स्टेज में क्या हो गया, ये आगे बढ़ा और आगे बढ़ने के बाद ये कुकून बन गया। अब कुकून में एक ऐसा समय आ जाएगा जब ये सिक्रीट करने लगेगा इसका सलाइवा, और सलाइवा कुछ ऐसे केमिकल्स से सिक्रीट करेगा जिसके, जिसके कॉन्टैक्ट में क्या आएगी, हवा, और हवा के कॉन्टैक्ट में आने के बाद आपको इसे सफ़ेद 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 देखने को नजर आता है। तो वो क्या हो गया, वो एक तरह से अपने ऊपर क्या है, कुकून जो है वो बना रहा है। तो मतलब तो रेशम के उत्पादन को क्या बोलते हैं? रेशम के उत्पादन को बोलते हैं सेरीकल्चर। तो सेरीकल्चर एक तरह का प्रोसेस है, प्रक्रिया है जिसमें सिल्क का क्या है, उत्पादन किया जाता है। साथ ही साथ क्या हो जाएगा, अब हम इसका प्रोसेस देख लेते हैं। तो जो एडल्ट मॉथ है ये करीब 300 से 400 अंडे एक बार में देती है और इस 300 से 400 अंडे जब है, जब ये हैच हो जाते हैं तो ये किस स्टेज में पहुँच जाते हैं, लार्वा स्टेज में पहुँच जाते हैं, जिसको क्या बोल देते हैं, कैटरपिलर, या इसको सिल्कवॉर्म भी बोल दिया जाता है। तो ये जब मैच्योर हो गए तो ये लार्वा स्टेज में आए और ये सिल्कवॉर्म या कैटरपिलर जो है वो बन गए। अब जब ये फर्दर कैटरपिलर जो हो जाएगा इन एक नेक्स्ट स्टेज में एंटर करेगा तो इस स्टेज को बोलेंगे प्यूपा। और इस स्टेज में जब एंटर करने के बाद अब एक प्रोसेस स्टार्ट करेगा प्यूपा अपने अपने ऊपर ही। आप ये देख रहे हैं कि ये क्या है, प्यूपा है इसके अंदर। तो प्यूपा अपने अंदर ही ऐसे ऐसा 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 एक नेट लाइक स्ट्रक्चर बनाएगा और नेट लाइक स्ट्रक्चर बनाते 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 ये क्या करेगा, ये अपने आप को एक इस तरह की स्टेज में ले आएगा। इस स्टेज को बोल देते हैं कुकून, कुकून, ठीक है। तो ये नेट लाइक स्ट्रक्चर क्या हो गया, ये एक तरह का प्रोटीन हो गया जो ये सेक्रीट करता है। और ये प्रोटीन की एक खास बात होती है कि ये हवा के आने पर क्या हो जाता है, सफ़ेद रंग में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो आपने क्या देखा कि एडल्ट मॉथ किसमें कन्वर्ट हुआ, एग, एडल्ट मॉथ ने क्या निकाला, एग निकाला, और एग जो है वो जब हैच हुआ तो लार्वा बन गया और लार्वा ही को, लार्वा को क्या बोलते हैं, कैटरपिलर या सिल्क वॉर्म बोलते हैं। और जब वो फर्दर नेक्स्ट स्टेज में गया तो उस स्टेज को क्या बोला, प्यूपा बोला। और प्यूपा जो है वो एक ऐसा एट एट वाला स्ट्रक्चर बनाता रहेगा और उस स्ट्रक्चर को बनाते बनाते कुछ ऐसे केमिकल्स को सेक्रीट करेगा जो आ, हवा के कांटेक्ट में आने से जो प्रोटीन्स हैं वो केमिकल्स, तो वो क्या करेंगे, वो हवा के कांटेक्ट में आने से सफ़ेद रंग में कन्वर्ट हो जाएँगे और इन्हीं से क्या है, सिल्क फाइबर जो है वो ऑब्टेन होता है, ठीक है। तो इस जब ये प्रॉपर इसमें ये पूरा ऐसा ऐसा फिल हो जाएगा तो ये कवरिंग पूरी इसमें पूरी इकट्ठी हो जाएगी सफ़ेद सफ़ेद से। जब ये कवरिंग इकट्ठी हो जाएगी तो उस स्टेज को बोल देते हैं कुकून। तो ये क्या हो गया कि कवरिंग को कुकून बोला, ठीक है। प्यूपा जो था वो अब बन गया कुकून। अब फर्दर क्या हो जाएगा, सिल्क मॉथ इसके अंदर डेवलप हो रहा है, हो रहा है, हो रहा है। ये सिल्क मॉथ थोड़ी ना मरेगा, सिल्क वॉर्म इसके अंदर डेवलप हो रहा है, अच्छे से हो रहा है। अब दो तरह की प्रोसेसिंग हो जाती है इसमें कि फिर से मैं इसको क्लीन कर देती हूँ। अब यहाँ पे क्या है, मॉथ इसके अंदर प्रेजेंट है। अब इसमें दो चीज़ें हो जाएँगी, या तो पहली चीज़ कि अगर इसको ऐसे ही छोड़ दिया जाए तो थोड़ी देर बाद जो कुकून है वो अलग हट जाएगा और मॉथ जो है वो अपना आगे अपनी प्रक्रिया जो है वो करता रहेगा। तो सिल्क के प्रोडक्शन को, सिल्क, जस्ट अ सेकेंड, तो सिल्क के प्रोडक्शन को क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं सेरीकल्चर। तो सेरीकल्चर एक प्रक्रिया है जिसमें सिल्क का उत्पादन किया जाता है और सिल्क का उत्पादन किया जाता है with the help of silk worm. और सिल्क वॉर्म का नाम आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू एग्जाम के लिए याद रखना है, इसका नाम है बॉम्बेक्स मोरी। अ, मैं लिख देती हूँ बॉम्बेक्स मोरी। ये स-, सिल्क वॉर्म है जिसका नाम आपको याद रखना है। और सिल्क वॉर्म का, अ, किस पे अपना जो पूरा ये बॉम्बेक्स मोरी है ये पूरी प्रक्रिया करता है, तो ये क-, करता है मलबरी लीव्स के ऊपर, जिस शहतूत की पत्तियां जिसको बोलते हैं। साथ ही साथ अब हम इसका प्रोसेस देख लेते हैं। तो सबसे पहले क्या हुआ, जो एडल्ट मॉथ है, एडल्ट मॉथ ने क्या किया, एग दिए। तो ये करीब 300 से 400 एग एक बार में देती है। और इसके बाद क्या हो जाएगा, जब ये, अ, हैच होंगे एग, तो ये कौन सी स्टेज में आ जाएंगे, लार्वा स्टेज में आ जाएंगे। अब लार्वा स्टेज को ही ये, अब इससे फर्दर क्या हो गया, इस-, इसको क्या बोला, कैटरपिलर बोला, या इसी को सिल्क वॉर्म बोल दिया। तो लार्वा, अ, को, लार्वा को ही कैटरपिलर या सिल्क वॉर्म बोल दिया। अब ये छोटे-छोटे थे, अब ये थोड़ा बड़ा हो गया। अब ये बड़ा होने के बाद क्या हो जाएगा, ये फर्दर मेच्योरिटी हो जाएगी, इसमें मैच्योर होगा। और फर्दर मैच्योर होने के बाद एक नेक्स्ट स्टेज में आ जाएगा। इस स्टेज को बोल देते हैं प्यूपा। अब प्यूपा में क्या होगा कि ये एक तरह का केमिकल सेक्रीट करेगा, एक तरह के प्रोटीन्स को जो है वो रिसाव करेगा। इस प्रो, ये प्रोटीन का काम क्या होगा, जब ये एयर के कांटेक्ट में आएंगे तो ये प्रोटीन हार्ड जो है हार्ड हो जाएंगे। कब हो जाएंगे, जब ये हवा के कांटेक्ट में आ जाएंगे। और ये कैसे हो रहा है, क्योंकि जो इसके अंदर मॉथ है, ये मॉथ क्या कर रहा है, ये प्रोटीन सेक्रीट कर रहा है। और प्रोटीन इस तरह से ऐसे आर्ट के फॉर्म में ऐसे ऐसे करता जा रहा है, करता जा रहा है, करता जा रहा है। तो एक नेट नुमा स्ट्रक्चर जो है वो बनता चला जा रहा है। और ये कंप्लीट इसको क्या करेगा, पूरा कवर करता जाएगा। और सिल्क जो मॉथ है इसमें वो क्या होगा, वो भी इसमें परिपक्व होता जाएगा, मतलब और फर्दर मैच्योर होता चला जाएगा, ठीक है। और जब ये पूरा ऐसा थ्र-, ये बन जाएगा, पूरा वाइट वाइट से कवर हो जाएगा, तो उसको क्या बोल देंगे, कुकून बोल देंगे। और फर्दर क्या है, फर्दर ये डेवलपमेंट होता रहेगा और सिल्क मॉथ में, एडल्ट मॉथ में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। पर अगर ऐसा नहीं होना हो तो इस, इसी स्टेज को रोकने के लिए बीच में क्या कर देते हैं, इसी स्टेज पे एक दू-, दूसरी प्रक्रिया कर देते हैं, जिसको कर, कहते हैं कि पानी के गर्म, अ, एक भरे हुए पतीले से इसको, इस कुकून को डाल देते हैं पूरा। और इस कुकून को डालने से क्या होगा, ये कीट मर जाएगा और जो सफ़ेद सफ़ेद जो रेशम है वो निकाल लिया जाएगा। तो खेती इस तरीके से होती है इसकी, ठीक है। तो कई तर-, कई, कई तरह के इसमें सिल्क आपको, अ, पाए जाते हैं। टसर सिल्क हो गया, बहुत तरीके के सिल्क जो है वो आपने सुना होगा, मूंगा सिल्क, कोसा सिल्क, तो ये सब इसके एग्जाम्पल्स हो गए। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अब हमें पढ़ना है कुछ synthetic fibres. Synthetic fibres ऐसे Fibres होते हैं जो कि स्मॉल यूनिट्स से जुड़े होते हैं। Many such small units combine to form large single unit called polymer. ठीक है, Synthetic fibre भी एक साथ जुड़ी हुई छोटी इकाइयों की एक श्रृंखला होती है। ऐसी कई छोटी इकाइयाँ मिलकर बड़ी एकल इकाई बनती है जिसे पॉलीमर कहा जाता है। जैसे बोलते हैं ये छोटी छोटी स्मॉल यूनिट्स मिलके क्या बना दिए, पॉलीमर बना लिए। मतलब एक पर्ल क्या है, एक सिंगल यूनिट है और पर्ल की पूरी माला बन गई, तो ये माला क्या हो गई, ये पॉलीमर हो गया। ठीक है, अब इसका एग्जाम्पल क्या है कि cotton भी एक तरह का पॉलीमर है, जो कि कैसा पॉलीमर है, प्राकृतिक पॉलीमर है। तो पॉलीमर प्राकृतिक भी पाया जाता है। उदाहरणतः कपास, यह एक पॉलीमर है जिसे सेल्यूलोज कहा जाता है। सेल्यूलोज बड़ी श्रृंखला के ग्लूकोज इकाइयों से बना है। तो सेल्यूलोज कैसे बना है, ये हमने इसमें भी पढ़ा है न्यूट्रिशन वाले चैप्टर में। सेल्यूलोज कैसे बना है, ग्लूकोज की यूनिट से जो मिलके बना हुआ सेल्यूलोज है। ठीक है, चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अब बात आ जाती है टाइप्स ऑफ Synthetic Fibres जो कि आपको पढ़ने हैं। तो सबसे पहला Synthetic fibre है rayon. तो rayon से भी एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सबसे पहली बात आपको rayon की याद रखनी है कि ये मैन मेड Synthetic fibre है, मतलब एक तरह से आर्टिफिशियल फाइबर है आपका। और ये कैसे मिलता है, ये आपको, अ, जो प्राकृतिक चीज़ है उससे मिलता है, जैसे कि वुड पल्प के ट्रीटमेंट से आपको मिलता है। तो it is obtain from chemical treatment of wood pulp, ये आपको याद रखना है। फिर इसकी प्रॉपर्टीज़ जो है वो सिमिलर होती है, very important point for exam point of view कि इसकी प्रॉपर्टीज़ जो होती हैं वो सिमिलर होती हैं किसकी, सिल्क की तरह, क्योंकि सिल्क हमारा बहुत महँगा हो जाता है तो उसके हिसाब से जो rayon है वो सस्ता होता है। और इसकी, इसको दूसरी बात हमको याद रखनी है कि, अ, ये जो rayon है, अगर rayon को cotton के साथ मिक्स कर देंगे तो बेडशीट बन जाएगी और rayon को wool के साथ मिक्स कर देंगे तो कारपेट बन जाएगा। अब आपको एग्जाम के लिए मैं वापस से रिपीट कर दे रही हूँ कुछ पॉइंट जो कि इंपॉर्टेंट है। पहली बात है कि ये वुड के पल्प के ट्रीटमेंट से आपको मिलता है, केमिकल ट्रीटमेंट से। ये Synthetic fibre है, मैन मेड Synthetic fibre है। दूसरी चीज़, दूसरी बात है कि ये चीपर होता है सिल्क से और ये सिल्क का ही प्रॉपर्टीज़ इसकी लगभग सिल्क से जो है वो सेम होती हैं। अब मानव निर्मित Synthetic fibre है, इसमें रेशम के समान गुण होते हैं, ठीक है, इसलिए इसे रेशम, अ, rayon या कृत्रिम रेशम कहा जाता है, आर्टिफिशियल सिल्क कहा जाता है। इसे लकड़ी के, अ, गूदे के रासायनिक उपचार से प्राप्त किया जाता है। आपको पूछा जाता है कहाँ से मिलता है, तो आपका जवाब हो जाएगा वुड पल्प, ठीक है। तो ये नेचुरली, natural मतलब वुड पल्प एक तरह से प्राकृतिक चीज़ हो गई, उससे ये ऑब्टेन किया जा रहा है। चलिए अगली स्लाइड तरफ चलते हैं। अगली बात आती है nylon. ये आपका इस बार के केवीएस का जो पीआरटी का एग्जाम हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और कई बार CTET में भी पूछा गया है कि nylon पैरासूट्स बनाने में किस चीज़ का इस्तेमाल होता है, तो आप बता देंगे कि nylon, क्योंकि इसका जो वायर होता है वो nylon का जो थ्रेड होता है वो बहुत ज़्यादा ही स्ट्रांग होता है। अगर मैं बात करूँ thread of nylon is stronger than the steel wire के थ्रेड से स्ट्रॉन्गर होता है। इसी तरह से स्टेटमेंट के क्वेश्चन थे ये वाले nylon का, तो ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण जो स्लाइड हो जाती है। फिर it is strong and elastic होता है। दूसरी बात, it is first fully synthetic fibre है, ठीक है। तो आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि ये कैसा Synthetic fibre है, तो फर्स्ट फुल्ली Synthetic fibre है।
जो कैसे बना है, कोल, वाटर और एयर की मदद से जो है वो बना है। तो आपको ये भी याद रखना है, आपने देखा था rayon किससे बना है, वुड पल्प से बना है, जो कि प्राकृतिक चीज़ है, पर ये फुल्ली सिंथेटिक है। क्यों? क्योंकि ये सिंथेटिक चीज़ों से ही एक तरह से कोल, वाटर, एयर से बना है, ठीक है। Made without using any non non natural चीज़ जो है, आप ये made without using any natural raw materials, ठीक, ये आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना है। अब use in making socks, rope, tent, brushes, ये सब आपको याद रखना है। इसे कोई कोयला, पानी, हवा से तैयार किया जाता है। फिर यह पहला पूर्णतः synthetic fibre है। यह चमकदार और धोने में आसान होने के साथ साथ मजबूत इलास्टिक होता है, ठीक है। फिर मोजे में रस्सी और ये सब पढ़ लेंगे। nylon का धागा वास्तव में स्टील के तार से भी अधिक मजबूत होता है। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अगली बात आती है polyester की। तो polyester हमारा कैसे बना है कि फैब, ऐसा फैब्रिक जो कि कभी रिंकल नहीं होता है, मतलब मुड़ता नहीं है, आपको इसको आयरन करने की ज़रूरत नहीं है, क्रिस्प होता है, इजी टू वॉश होता है। अब आपको इसके एग्जाम्पल जो है वो पूछे जाते हैं एग्जाम में, तो आपको ये दो एग्जाम्पल याद रखना है, पॉलीइथाइलिन टेरेप्थेलेट और टेरिलीन। ये दो क्या है, ये आपके पॉली पॉलीइथाइलिन टेरेप्थेलेट और टेरिलीन, ये क्या है, एक तरह का polyester है। और ये कहाँ यूज होता है, तो आपके एग्जाम में कैसे क्वेश्चंस आते हैं कि ऐसा X is a type of a fibre that is used in making bottle and utensils. X एक प्रकार का fibre है, तंतु है, जो कि बॉटल और यूटेंसिल्स को बनाने में मद, उस, उससे मदद ली जाती है। तो वो क्या हो जाएगा, वो एक्स है polyester. और कौन सा polyester है आपके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पीईटी पॉलीइथाइलिन टेरेप्थेलेट, ठीक है। अब पॉली प्लस एस्टर अगर बना है, साथ साथ में मिला हुआ है, तो उसको उसमें कौन सी यूनिट्स है, एस्टर की यूनिट्स मिली हुई हैं, और ये कैसी स्मेल देता है, ये आपको फ्रूट की स्मेल जो है मिलता है, ठीक है। अब पॉलीकॉट आपने सुना होगा, तो पॉलीकॉट क्या हो गया, polyester प्लस cotton मिला के पॉलीकॉट के कपड़े आपने देखे होंगे। और साथ ही साथ पॉली वूल क्या हो गया, पॉली प्लस ऊन जो है मिला दिया, मतलब polyester प्लस वूल मिला दिया तो पॉली वूल बन गया। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। कपड़े पर आसानी से झुर्रियाँ नहीं पड़ती हैं, यही सेम चीज़ हिंदी में भी लिखी हुई है। फिर कुरकुरा होता है, टेरिलीन और पीईटी होता है, ठीक है, लोकप्रिय polyester है। पीईटी का उपयोग बोतल बर्तन बनाने के लिए होता है। फिर polyester रसायन की इकाइयों को दोहराकर बनाया जाता है। फिर फलों की सुगंध देता है। फिर ये polyester कैसे बना है वो बताया है। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अगली स्लाइड हमारी acrylic. अब हमें याद रखने वाली चीज़ क्या है इसमें, ये जो मैंने यहाँ पे अलग से बनाया है कि सिल्क जो है, सिल्क एक तरह से क्या है, आर्टिफिशियल सिल्क अगर मैं बात करूं, एक तो नॉर्मल natural सिल्क हो गया, एक आर्टिफिशियल सिल्क, तो आर्टिफिशियल सिल्क क्या हो गया rayon, और आर्टिफिशियल वूल क्या हो गया acrylic, ठीक है। ये आपको याद रखना है, पॉइंट वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा हुआ है इसलिए मैंने इसको अलग से लिखा है, ठीक है। It is a synthetic fibre. अब आर्टिफिशियल ये वूल है क्या, acrylic. आर्टिफिशियल सिल्क क्या था, rayon, याद करिए आर्टिफिशियल सिल्क क्या है rayon, आर्टिफिशियल वूल क्या है acrylic, याद रखना पड़ेगा, ठीक है। All synthetic fibres are prepared by number of processes using raw materials of petroleum, मतलब बहुत सारे Fibres जो होते हैं, क्या सब सभी Fibres लगभग, जिसमें कि बहुत सारे ऐसी प्रक्रियाओं का इस्तेमाल होता है जिसमें कि petroleum as a raw material use होता है, इसलिए इस, इनको पेट्रोकेमिकल्स बोला जाता है। ठीक, चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अगली स्लाइड है, कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, कुछ गुण हैं, कुछ इनके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो कि synthetic fibres की होती हैं। अब क्या होता है, अगर फॉर एग्जांपल अगर मैं cotton की बात करूँ तो cotton बहुत ज़्यादा पानी सोखेगा, ठीक है। उसी अपेक्षा अगर मैं synthetic fibre की बात करूँ तो ये ड्राई क्विकली हो जाएंगे, ड्यूरेबल होंगे, लेस एक्सपेंसिव होंगे, रेडिली अवेलेबल होंगे। ये सब सिंपल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो कि एग्जाम में नहीं पूछी जाएंगी। अब बात आती है plastics की। आपका चैप्टर बस अबाउट टू फिनिश है, जल्दी जल्दी हम चैप्टर खत्म करके हमें एमसीक्यूज भी सॉल्व करने हैं। एमसीक्यूज क्या है, ये हमारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होते हैं जो हमें ये बताते हैं कि हमें कितना चैप्टर समझ में आया। साथ ही साथ आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा, आपके कमेंट का बहुत इंतजार रहता है मुझे, प्लस लाइक करिएगा। चलिए अब बात आती है plastics की। तो plastics क्या है, ये एक तरह के पॉलीमर है, लीनियर पॉलीमर और क्रॉस लिंक पॉलीमर। लीनियर एक तरीके से ऐसे ज्वाइंट होते हैं, क्रॉस लिंक इस तरीके से ज्वाइंट होते हैं। एग्जाम में ये क्वेश्चन नहीं पूछते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बात आती है, यहाँ से हमें क्वेश्चन मिलता है कि thermoplastics क्या होते हैं और थर्मोसेट्स या थर्मोसेटिंग plastics क्या होते हैं। तो देखिए इसको याद करने का तरीका कैसे है कि इसकी शादी हो चुकी है, मतलब भाई इसकी सेटिंग हो चुकी है, अब इसकी कोई बदलाव, इसकी, इसका कुछ बदल नहीं सकता, ठीक है। Thermoplastics क्या है, बस आज कोई कल कोई, ठीक, मतलब they can be melted repeatedly, ये मेल्ट हो सकते हैं, ठीक, पर वंस दे आर मेल्टेड, ये क्या है, ये एक बार बन गए तो ये दोबारा से बन नहीं सकते। एग्जाम में वेरी इंपॉर्टेंट, आप नोट कर लीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट कि एग्जाम में आपको ये पूछा जाता है बेकेलाइट और मेलामाइन और पॉलीथीन और पीवीसी, मींस इसके एग्जाम्पल्स जो हैं एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। thermosetting plastics मतलब ऐसी चीज़ें जो सेट हो चुकी हैं, एक बार बन गई तो अब दोबारा चेंज नहीं हो सकती, कितना भी गर्म करो, कुछ भी करो, कुछ भी करो, कुछ भी करो, वो वैसे की वैसे ही रहेंगी। जैसे बेकेलाइट और मेलामिन, इसके स्विचेस बनते हैं, हैंडल्स बनते हैं, आपने इलेक्ट्रिक स्विचेस देखे होंगे। और polythene, polythene, PVC, polyvinyl chloride, ये सब क्या है, ये सब मेल्ट हो जाते हैं। आपने देखा होगा पॉलीथीन कैसे मेल्ट होती है, एकदम से मेल्ट हो जाती है, ठीक है। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अब ये आपके एग्जाम में पूछा जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट, इस स्लाइड के ऊपर लिख लीजिए ऐसे बड़ी बड़ी और स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और अगर आपको वीडियोस का ये जो पीपीटी मैंने बनाई है इसका आपको पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए। और टेलीग्राम चैनल Online Padhai के नाम से ही है, तो Online Padhai के नाम से लिंक में डिस्क्रिप्शन जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाला हुआ है, तो उससे आप ऐड हो सकते हैं। और साथ ही साथ कमेंट में भी पिन कर दूंगी, तो आप इजीली को आपको खोजने में टाइम नहीं लगेगा। अब देखो ये वेरी इंपॉर्टेंट है, Bakelite is a poor conductor of electricity and heat and it is use in making electrical switches, utensils and handles, ठीक है। दूसरा मैंने मेलेमाइन कहाँ यूज होता है, फायर वाली चीज़ों में, याद रखना है, बहुत अच्छे से याद रखना है, नोट कर लीजिए, याद रखना है मेलेमाइन कहाँ यूज होता है, फायर वाली चीज़ में, ठीक है। फिर फ्लोर टाइल्स में, किचन वेयर में, जो कि फायर को रेजिस्ट कर सके, ठीक है। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अगली स्लाइड हमारे plastics and environment, ये आपको ये एज सच क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था अभी अगस्त वाले में आई थिंक।
तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये जो आपका यहाँ पे ये जो चार्ट मैंने NCERT का लगाया है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो कुछ ऐसे जो हैं वो Biodegradable होते हैं चीज़ें और कुछ नॉन Biodegradable होती है। Biodegradable मतलब कुछ एक्शंस ऑफ बैक्टीरिया से क्या है वो, जो है डिग्रेड हो जाते हैं। जैसे कि आपका किचन का कचरा हो गया, कचरा मतलब पील ऑफ जो आपके वेजिटेबल्स हो गए, फ्रूट्स हो गए, वो क्या है Biodegradable है। नॉन Biodegradable में मतलब नेचुरल प्रोसेस से नहीं हो सकते, जैसे कि प्लास्टिक्स हो गए, ठीक है। तो ये सब क्या हो गया। अब आपको ये याद रखना है बहुत अच्छे से। इसको कैसे याद रखेंगे कि पील ऑफ वेजिटेबल एक से दो हफ्ते में हो जाता है, पेपर को दस से तीस दिन लगते हैं डिग्रेड होने में, मतलब बायोलॉजिकली प्रोसेस बता रहे हैं जिसमें एक्शन ऑफ बैक्टीरिया की बात हो रही है। फिर cotton क्लोथ को दो से पाँच महीना लग जाता है, वुड को दस से पंद्रह साल, वुलन क्लोथ को अबाउट अ ईयर, ठीक है। Tin, aluminium and other metals को दस सौ से पचास पाँच सौ ईयर्स लग जाते हैं, इसलिए इनको नॉन Biodegradable कैटेगरी में लग रख दिया जाता है। और प्लास्टिक बैग्स को सेवरल ईयर्स लगते हैं, इसलिए आजकल जो है वो jute के बैग्स या cotton के बैग्स को यूज़ करा जाता है, ठीक है, पेपर बैग्स को यूज़ करते हैं। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। तो ये स्लाइड को आप, मैं क्लीन कर देती हूँ, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। मैं इसको ऊपर कर देती हूँ उसके कर्सर को। चलिए आई थिंक ले लिया होगा। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अब आता है हमारे एमसीक्यूज। चलिए अब जल्दी से गेट सेट गो रेडी हो जाइए और कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपके कितने एमसीक्यूज ठीक हुए। प्लीज कमेंट करके जरूर बताया करिए, प्लीज प्लीज प्लीज। चलिए फर्स्ट, फर्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब ये हमारा कुछ read the following statement and select the correct option, ठीक है। अब आप हमारा असर्शन और रीजनिंग वाला क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी करेंगे हम, हमको पाँच मिनट के अंदर सारे क्वेश्चंस कंप्लीट करने हैं। और ये सारे क्वेश्चंस आपके कैसे हैं, ये आपके PYQs हैं, तो आप ये भूले ना कि आपके एग्जाम में इसी तरह से पेपर बनने वाला है। Polyester cloth dry faster than cotton cloth, ये बात तो बिल्कुल ठीक है भाई, polyester ठीक है। Synthetic fibres absorb very less water, तो ये बात दोनों सही है, इसीलिए both A and R are true and R is the correct explanation of A, इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो हमने ये भी पढ़ा था, वही प्रॉपर्टी इसमें लग गई। चलिए इसको हिंदी में भी देख लेते हैं एक बार। निम्नलिखित कथन को पढ़ें और सही विकल्प का चयन करें। अभी कथन क्या है, polyester कपड़े सूती कपड़ों से जल्दी की तुलना में तेजी से सूखते हैं, सही बात है। और तर्क क्या है, synthetic fibre बहुत कम पानी सोखते हैं, ये बात बिल्कुल ठीक है जो हमने अभी पढ़ा था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट सॉरी नेक्स्ट स्लाइड है हमारी, out of the following options which one is related to silk production. अब कौन सा ऐसा प्रोसेस है जिसमें silk production होता है, तो ये क्या हो जाएगा आपका, सेरिकल्चर एंड सिल्वीकल्चर नहीं, नहीं सेरिकल्चर एंड मोरिकल्चर देखते हैं, एपीकल्चर नहीं, सेरिकल्चर एंड हॉर्टिकल्चर नहीं, तो इसका उत्तर हो जाएगा सेरिकल्चर एंड मोरिकल्चर। तो मोरिकल्चर क्या होता है, आपको सेरिकल्चर तो आपने देखा पर मोरिकल्चर नहीं पता है, तो मोरिकल्चर मैं बता दूँ कि एक तरह का उत्पादन है किस चीज़ का, मलबरी प्लांट्स का, ठीक है, कल्टीवेशन ऑफ मलबरी प्लांट्स, जिससे जिसमें कि क्या आ सके आपके सिल्क वॉर्म आके उसमें फीड कर सके, ठीक है। तो मलबरी प्लांट्स का कल्टीवेशन है मोरिकल्चर, ठीक। चलिए और आपका एपीकल्चर क्या हो जाता है? एपीकल्चर में बी हाइव्स का मतलब मधुमक्खी का पालन होता है। चलिए अगली स्लाइड की तरफ अब चलते हैं। Match the name of the process in column A with the description in column two. अब आपको प्रोसेस जो मैंने आपको बोला था ना एग्जाम में आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये आ गया वो आपका एग्जाम वाला क्वेश्चन जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट मैंने आपको मार्क भी करवाया था। तो आपको कॉलम वन और कॉलम टू को मैच करना है। जस्ट अ सेकेंड, ठीक है। चलिए गिनिंग, गिनिंग क्या हो जाएगा? गिनिंग मैंने क्या बताया था कि फाइबर को कहाँ से प्राप्त करना, सीड से, सीड से फाइबर का प्राप्त करना। तो देख लीजिए किसमें होगा, arranging two sets of yarn, ये नहीं हो, making a piece of fabric नहीं, separation of fibre from cotton seeds, मतलब गिनिंग का ए का आपका हो गया थर्ड वाला, ठीक है। और फिर क्या हो गया, स्पिनिंग, स्पिनिंग क्या था, स्पिनिंग क्या हो जाएगा बताइए आप। स्पिनिंग हो जाएगा मेकिंग यार्न फ्रॉम, स्पिनिंग क्या था, यार्न का किससे बनना, फाइबर से, मतलब फाइबर से यार्न का बनना, इसको क्या बोलेंगे, मेकिंग यार्न फ्रॉम फाइबर्स, इसको बोलेंगे स्पिनिंग। फिर निटिंग क्या हो जाएगा, तो इसके हिसाब से मैं अगर ऑप्शन देखूँ तो ए का हो गया मेरा थ्री, ए का हो गया थ्री, ए का थ्री हो गया तो फोर कट गया और टू कट गया, ठीक है। ए का या तो फर्स्ट होगा या या मेरा थर्ड होगा ऑप्शन, ठीक है, देखती हूँ। फिर बी का क्या हो गया, फोर, बी का हो गया फोर, बी का हो गया फोर, मतलब ये दोनों मेरे ठीक चल रहे हैं। अब क्या हो जाएगा, निटिंग क्या हो जाता है, knitting arranging making a piece of fabric from a single yarn, तो ये क्या हो गया, निटिंग हो गया। और वीविंग क्या हो गया, arranging two sets of yarn to make a fabric. तो आपके हिसाब से ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो देख लीजिए इस तरह का क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछा जाता है। कपड़ा बनाने के लिए धागों को सेट के साथ व्यवस्थित करना, तो ओटना क्या हो जाएगा, ओटना आपका हो जाएगा मेकिंग या मेक सेपरेशन ऑफ कपास के बीजों से रेशों का अलग करना, ये आपका क्या हो जाएगा, ओटना हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से आपको मिलान करना है इसका। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अगली स्लाइड है which of the following statement is not true regarding the life cycle of a silk worm and production of silk fibre. रेशम कीट के जीव चक्र और रेशम के उत्पादन के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य नहीं है? आपको नहीं है वाला देखना है। तो आप रेशम कीट के, के लार्वा को कैटरपिलर कहा जाता है, तो ये बात तो बिल्कुल ठीक है कि लार्वा ऑफ सिल्क को कैटरपिलर कहते हैं। फिर प्यूपा विकसित होकर कैटरपिलर बन जाता है, तो प्यूपा विकसित होकर कैटरपिलर नहीं, कैटरपिलर विकसित होकर, कैटरपिलर विकसित होकर प्यूपा बनेगा, ये बात ठीक है, पर उल्टी तो यहाँ तो उल्टा दिया, तो आपका यही उत्तर क्या है, वो ये ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, आगे पढ़ने की भी जरूरत नहीं है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Read the following statement and select the correct option. अब synthetic clothes dry faster than cotton clothes, synthetic fibres have a large pores. तो सेम देखिए क्वेश्चन आया है, पर क्वेश्चंस को थोड़ा फॉर्म चेंज कर दिया। देखिए क्या बोला गया है कि synthetic clothes dry faster than cotton cloth, बात बिल्कुल ठीक है।
Synthetic fibres have large pores, तो सिंथेटिक फैब्रिक्स के पास क्या होता है, बड़े बड़े छिद्र होते हैं, तो ये बात भी बिल्कुल, ये बात तो गलत हो जाएगी। सिंथेटिक Fibres के बाद बड़े छिद्र नहीं होते, ठीक है, बड़े छिद्र होते तो क्या है, ये तो एब्जॉर्ब कर लेता ना वाटर ज्यादा, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए आपका सही है पर आर आपका गलत है। देख लेते हैं कि इसमें both A and R are true, ये गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो जाएगा, A R is true and R is false. ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसी को हिंदी में लिखा है, निम्नलिखित कथन को पढ़ें और सही विकल्प का चयन करें। तो क्या हो जाएगा, सिंथेटिक कपड़े सूती कपड़ों की तुलना में तेजी से सूखते हैं, सही बात है। और हाँ, मैं यहाँ पे आंसर्स इसलिए हमेशा स्लाइड पे लिख देती हूँ जिससे कि अगर आप स्क्रीनशॉट लेते हैं तो स्क्रीनशॉट लें अगर, तो आपको दोबारा कहीं पे क्वेश्चन को खोजना ना पड़े, उसका आंसर ना खोजना पड़े, आपके पास आंसर भी साथ का साथ हो। तो प्लीज़ ये मत सोचिएगा कि आंसर मैं क्यों लिख देती हूँ, आपकी सहूलियत के लिए ही लिखती हूँ। ठीक है, कारण के सिंथेटिक कपड़ों में बड़े छिद्र होते हैं तो ये गलत बात है, उसमें छोटे छिद्र होते हैं, ठीक है, छोटे छिद्र होते हैं। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। The major reason for using Bakelite for handles of a pressure cooker is, तो मेजर रीजन क्या हो जाएगा बेकेलाइट का, तो हमने क्या पढ़ा था, ये क्या है, एक तरह का thermosetting plastics, thermosetting plastics जिसकी सेटिंग हो चुकी है, जिसकी शादी हो चुकी है। तो अब क्या हो जाएगा, ये किसमें यूज हो सकते हैं, प्रेशर कुकर में है, तो इसका रीजन क्या है, it is a bad conductor of electricity, नहीं प्रेशर कुकर में इलेक्ट्रिसिटी का तो कोई कमाल नहीं है। इट इज अनब्रेकेबल, इसका भी कोई लाइट वेट ऐसा नहीं, तो option it is a bad conductor of या उष्मा का कुचालक है। ठीक है, चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। Caterpillar secrete fibre made of, caterpillar क्या सिक्रीट करता है, तो कैटरपिलर हमने बता-, देखा था उसमें लाइफ साइकिल में कि क्या सिक्रीट करता है, कुछ ऐसे प्रोटीन सिक्रीट करता है जो प्रोटीन्स क्या है, हवा के कांटेक्ट में आते हैं और ये क्या है, ये हार्ड बन जाते हैं और यही हार्ड क्या है, कुकून में कन्वर्ट हो जाता है और कुकून से क्या है फिर सिल्क का उत्पाद हो जाता है। तो उसका ऑप्शन नंबर प्रोटीन पहला उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, identify the correct sequence of steps. अब आपको ना सीक्वेंस आपको इसमें बताने हैं, सीक्वेंस, ठीक है, जो मैंने अभी आपको स्लाइड्स में बताया था। ठीक है, तो सबसे पहला क्या हो जाएगा और क्या सीक्वेंस है, hair of sheep to wool से कन को कन्वर्ट करना, मतलब एक तरह से वूल कैसे बन रहा है, जो बाल, अ, शीप के बाल हैं उससे वूल कैसे बन रहा है। तो सबसे पहला क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन, सबसे पहला हो जाएगा शियरिंग। शियरिंग मतलब क्या था, बाल का काटना, मतलब कतरनी, ठीक है, शियरिंग आपका पहला हो जाएगा। फिर क्या हो जाएगा उसके बाद, शेयरिंग के बाद स्काउरिंग, स्काउरिंग मतलब उसको साफ करना, मतलब खुरचना, ठीक है। फिर क्या हो जाएगा आपका, फिर सॉर्टिंग, फिर उसको क्या होगा, हमको उसको सॉर्ट करना रहेगा, मतलब ये फोर्थ वाला ऑप्शन हो जाएगा, ठीक। तो वन देख लेते हैं किसमें हो, थ्री वन फोर आपको देखने को, three one four, three one four आपको ऑप्शन नंबर डी में देखने को मिल रहा है, ठीक है। इस तरह से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। Which of the following is the strongest natural fibre, अब स्ट्रॉन्गेस्ट Natural fibre पूछा है तो सिल्क आपका सही सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगली बा-, अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। Choose the correct statement from the following regarding plastic. अब प्लास्टिक के बारे में आपको सही विकल्प का चयन जो है, सही कथन का जो है वो चयन करना है। थर्मोप्लास्टिक्स को बार-बार टाला ढाला जा सकता है, तो thermoplastics can be moulded अगेन एंड अगेन सही बात है, देख लेते हैं। और थर्मोसेटिंग प्लास्टिक को गर्म कर करके नरम किया जा सकता है, तो ये बात तो बिल्कुल गलत है, थर्मोसेटिंग की सेटिंग हो चुकी है। तो बेकेलाइट थर्मोप्लास्टिक का उदाहरण है, नहीं ये थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का उदाहरण है, तो गलत हो जाएगा, ये गलत लिखा है यहाँ पे। फिर पॉलिथीन और पीवीसी थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का एग्जाम्पल है, तो ये भी उल्टा लिखा है इन्होंने, ये थर्मो थर्मोप्लास्टिक का एग्जाम्पल है, थर्मोसेटिंग का नहीं, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। चलिए अगले स्लाइड की तरफ चलते हैं। There are many steps involve in making wool from sheep, which of the following. देखिए फिर से सेम क्वेश्चन आया कि शीप का जो प्रोसेस है वूल बनाने का, इसको बार बार पूछा जाता है, तो आपको देखना होगा। तो सबसे पहले क्या हो जाएगा, चलिए हम लोग लिख लेते हैं। सबसे पहले आपका शियरिंग हो जाएगा, ठीक है, फिर उसके बाद क्या हो जाएगा, स्काउरिंग हो जाएगा, ठीक है, पहले काटना, फिर उसको साफ करना, फिर उसको सॉर्ट करना छोटे बड़े को, फिर उसको क्या करना, फिर कार्डिंग था, ये कार्डिंग था, इसमें कार्डिंग वाला ऑप्शन दिया ही नहीं है, ठीक है, तो यहाँ क्या कर देंगे आप, डाई कर देंगे उसको, डाइंग कर देना, फिर यार्न में रोल कर देना, फिर उसको वीव कर लेना, ठीक है, ये प्रोसेस आपका फर्स्ट वाले उत्तर में हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो the following observation were noted by Antara on burning various fibres on a candle light. तो अंतारा एक लड़की है जो कि क्या कर रही है, तरह तरह के चीज़ों को बर्न करके देख रही है कैंडल लाइट में। तो X burns with bright light and greyish black ash is left, ठीक है, and Y is Y burns by curling and produces a dark. देखो आपने प्लास्टिक को बर्न करते हुए देखा होगा, तो प्लास्टिक बर्न जो कैसे होती है, वो ऐसा एकदम एक एक साथ इकट्ठी हो जाती है। तो उसी तरह का क्या है, डेनिम भी वैसे ही प्रोसेस करता है। तो डेनिम का जो कपड़ा होता है वो भी उसी तरह से इकट्ठा हो जाता है। और जेड क्या है, मेल्ट्स ऑन बर्निंग। तो आपने देखा होगा कि nylon के कपड़े जो होते हैं वो अगर आ, कोई किसी को आग लग जाए, किसी को आग पकड़ ले किसी ह्यूमन को, और उसने nylon का कपड़ा पहना है तो वो उसको उतार नहीं पाता जल्दी से, क्योंकि उसका कपड़ा उसमें चिपक जाता है। तो जेड वाला ऑप्शन तो आपका nylon हो गया, ठीक है। जेड क्या हो गया, मेल्ट्स ऑन हीटिंग, तो nylon हमारा किसमें है, nylon इसमें है, बस इसी में है। तो आपका इसी से क्या है, जेड वाले से ही आपका ऑप्शन जो है वो निकल जाएगा। अब देख लेते हैं X burns with a bright light. तो जो सिल्क है जब उसको आप जला के देखेंगे तो वो ब्राइट लाइट और ग्रेइश ब्लैक कलर की ऐश जो है उसकी लेफ्ट हो जाती है, बच जाती है। फिर वाई बर्न्स बाय कर्लिंग, तो ये डेनिम की बात हो रही है कि it is burn by curling, मतलब जब बर्न होता है तो वैसा मुड़ सा जाता है और डार्क रिप्स इस ऐश जो है वो बच जाती है। इसको हिंदी में भी देख लेते हैं कि तेज रोशनी से जलता है एक्स और भूरी काली राख को रह जाती है, मुड़ने से जलता है और गहरी कुरकुरी राख पैदा हो जाती है, फिर जलने पर पिघल जाता है। तो आपको क्या हो जाएगा, ये ये एक तरह का सिल्क, डेनिम और nylon हो जाएगा, ठीक है। अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अगली स्लाइड है हमारी, which of the following is prepared by using wood pulp. अब वुड पल्प से किसको बनाया जा सकता है, तो वुड पल्प से किसको बनाएंगे, वुड पल्प से हमने क्या देखा था, हमने देखा था वुड पल्प से rayon को बना रहे थे, ठीक है। तो acrylic क्या हो जाएगा, ये wool हो जाएगा। nylon क्या है हमारा, जो पैराशूट्स जो बन रहे थे, ठीक है, तो ये क्या हो गया, nylon हो गया हमारे पैराशूट्स वाले।
और polyester क्या है? Polyester हमारा क्या हो जाएगा? Polyester हमारा दो था, एक तो टेरेलिन था और दूसरा क्या था? पीईटी था, ठीक है। तो ये सब बातें आपको याद रखनी है। Nylon हमारा कैसे बन रहा था? पेट्रोकेमिकल्स की मदद से, कोल, वाटर और एयर से बन रहा था। ये सब बातें आपको याद रखनी होंगी, ठीक है। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। आई थिंक ये लास्ट क्वेश्चन है। X is synthetic fibre which resembles wool and is use to make shawl and sweater and blankets. तो एक्स एक तरह का synthetic fibre है जो कि रिजेंबल करता है किसको? Wool को, ऊन को रिजेंबल करता है, and is use to make shawl. अच्छा, तो मैंने आपको क्या बताया था कि ये एक्स क्या हो जाएगा जो कि wool को रिजेंबल करता है? Wool को रिजेंबल करता है acrylic, ठीक है। जस्ट अ सेकेंड, तो ये क्या हो जाएगा? Acrylic. Rayon क्या था? सिल्क का आर्टिफिशियल सिल्क या rayon, ठीक है। Nylon आपने देखा था, रोप रस्सी। Polyester क्या था? पीईटी था और टेरिलीन था, ठीक है। फिर acrylic क्या हो जाएगा? ये आपका आर्टिफिशियल wool हो जाएगा, ठीक। चलिए, तो यहाँ हमारी स्लाइड एंड होती है। तो आई थिंक आपको ये सेशन अच्छा लगा हो और प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, सब्सक्राइब करिएगा चैनल को अगर आप नए हो, और रेडी रहिए एक जनवरी, फर्स्ट जनवरी या सेकेंड जनवरी को मैं class 8 की NCERT आपको पूरी वन शॉट में आपको बताने वाली हूँ एज अ समरी फॉर्म। बस ये है, थोड़ा बनाने में टाइम लग रहा है उसको, और आपको फर्स्ट या सेकंड में आपको अपलोड हो जाएगी, तो आपको हेल्प मिलेगी। And thank you so much for watching this video. Thank you.